आर्गेनिक कैसे हो सारे के सारे। आज के इस वीडियो में मैं आपको महारिशी वागभट के 5 ऐसे नियम बताऊंगा जिन्हें अगर आप फॉलो कर लेते हो तो अगले 5 दिनों में ही आपकी स्किन ग्लो को प्राप्त कर लेगी, आप गोरे हो सकते हैं। लेकिन सवाल ये है कि महारिशी वागभट आखिर थे कौन? तो सबसे ज़रूरी बात कि आयुर्वेद के विषय में बहुत गहन और प्राचीन खोज करने वाले आज से सदियों पुराने एक बहुत ही बड़े महर्षि थे महारिशी वागभट। मैं आप सभी लोगों को यही कहना चाहता हूँ कि जो 5 नियम मैं आपको आज बताने वाला हूँ वो कुरान शरीफ में भी बताए गए हैं। कई मुस्लिम नबियों ने इन चीज़ों को हज़ारों साल पहले ही बता दिया था, लेकिन वे हम ही लोग हैं जो धर्म के नाम पर लड़ाई करते हैं। जो भी इस नियम को फॉलो करेगा, ये नियम उससे ये नहीं पूछेगा कि आप हिंदू हो या मुस्लिम हो, नहीं। आप अगर एक अच्छे इंसान हो, आप इन नियमों को सही से अगर पाल लेते हो तो आपको बस रिजल्ट मिलेंगे। मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि इन पांचों नियमों को एकदम ध्यानपूर्वक अगर आप फॉलो करोगे तो जीवन में किसी और क्रीम की, किसी और चीज़ की, किसी अच्छे स्किन केयर रूटीन की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो आइए पहला नियम लेते हैं, वो है खाने के बाद पानी ना पिए। कई लोगों को आदत होती है कि जैसे ही वो खाना खा लेते हैं वो तुरंत बहुत सारा पानी पी लेते हैं। हो सकता है आप में से कई लोग सोचे सर इसका और हमारे स्किन का आखिर संबंध क्या है, मेल क्या है, ये मैं आपको एंड में बताऊंगा, लेकिन मेरे बात को ध्यान से समझना। दूसरी चीज़ कि पानी को घूट घूट से पिए। कई लोगों को आदत होती है कि वो मुंह से गिलास लगाते हैं और एकदम तुरंत ऐसे जल्दी में पानी पीते हैं जैसे हर समय उन्हें कहीं ना कहीं जाना है। मैं मानता हूँ कि आज हमारे पास में समय की कमी है, हम बहुत काम में बिजी होते हैं, लेकिन पानी को घूट घूट करके पीना बहुत ज़रूरी है। नंबर तीसरा, सुबह उठते ही तुरंत पानी ज़रूर पिए। तुरंत का मतलब तुरंत नहीं। कई लोग सोचेंगे कि ब्रश करने के बाद में तुरंत नहीं, जैसे ही आप उठते हो आपके स्किन को ज़रूरत पड़ती है हाइड्रेशन की, जिसकी व-, जो हाइड्रेशन है वो आप जो कमी है हाइड्रेशन की वो पूरी कर सकते हो पानी की मदद से। तो सुबह उठते ही आपको पानी पीना है। और चौथा, अगर आप अपने रंग को साफ करना चाहते हो ना तो हल्दी को दूध में मिलाकर पिए। इससे क्या होगा, आपके रंगत में निखार आएगा। पहले जो 3 नियम हैं उन्हें फॉलो करने से क्या होगा, आपके ओवरऑल स्किन में ग्लो आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि दोस्तों एक चीज़ याद रखो कि हम 70% से भी ज़्यादा जो हमारी बॉडी है ये पानी से बनी है, और अगर हम पानी के नियम को सही से फॉलो करेंगे तो हमारी बॉडी उसको रिस्पॉन्ड करेगी। यानी कि अगर हम सही से पानी पिएंगे, पानी का सही से आकलन करेंगे, तो हमारी जो बॉडी है ये उसके ऊपर क्या देगी, रिस्पॉन्स देंगी। क्यों देगी रिस्पॉन्स? इसलिए देगी क्योंकि 70% हमारी बॉडी पानी से बनी है और पानी एक ऐसा चीज़ है जिसे आप यूज़ कर सकते हो गोरा होने के लिए भी। इन सारे चीज़ों से क्या होगा, इससे आपके स्किन में ग्लो आएगा। अब आप में से कई लोग सोचेंगे कि सर ये पाँचवें नंबर पर तो आपने कुछ नहीं लिखा। पांचवा नंबर है कि इन नियमों को फॉलो करो। कई लोग स्किन केयर रूटीन के वीडियोस देखते हैं, न जाने क्या-क्या देखते हैं, महंगी-महंगी क्रीमें खरीदते हैं, स्टेरॉइड अपने चेहरे के ऊपर लगाते हैं, लेकिन सिंपल नियमों का पालन करने में उन्हें बड़ी दिक्कत सी होती है। ये चीज़ें फ्री है, इसका मतलब ये नहीं कि ये इफेक्ट नहीं दिखाएंगी, ये ज़रूर इफेक्ट दिखाती है दोस्तों। इसके वजह से आपके स्किन में ऐसा ग्लो आएगा जो बड़ी-बड़ी फेयरनेस क्रीमें, बड़ी-बड़ी कंपनियां जो दावे करती है वो भी आपके चेहरे पर नहीं आ सकती। इन नियमों का अगर आप पालन करते हो तो बीमारियां तो आपके शरीर से दूर भागेगी ही, लेकिन साथ ही साथ क्योंकि आपके शरीर में किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं है तो वो बाहरी रूप में आपको देखने के लिए मिलेगा और आपका चेहरा हो जाएगा बहुत ज़्यादा गोरा।